हे दोस्तों, आपने अवतार मूवी देखी ही होगी, अगर नहीं तो जरूर थिएटर में जाकर देखना, क्योंकि अवतार जैसी मूवी कई दशकों में एक बार आती है। पर क्या आपको पता है अवतार से पहले दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली फिल्म कौन सी थी? सही पहचाना आपने, Titanic. जी हाँ दोस्तों, अवतार से पहले Titanic ही दुनिया की पहेली सबसे ज्यादा पैसे कमाने वाली फिल्म थी। Titanic फिल्म का नाम सुनते ही हमारे आंखों के सामने एक बड़ा जहाज आता है जिसका नाम Titanic था। जैक और रोज की लव स्टोरी जो आज भी याद करते हैं। Titanic ने 1987 में दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा कमाने का रिकॉर्ड बनाया था और ये रिकॉर्ड तोड़ने 9 साल लग गए। ये रिकॉर्ड तोड़ने वाली फिल्म थी अवतार। एक अद्भुत दुनिया, वहां रहने वाले नीले लोग, उनकी अनोखी प्रथाएं, उनकी अनोखी भाषा, सबसे बेहतरीन वीएफएक्स ने पूरी फिल्म जगत को हैरान कर दिया था और देखते ही देखते अवतार Titanic को भी पीछे छोड़ दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली फिल्म बन गई। 24,000 करोड़ कमाने वाली पहली फिल्म बनी। पर दोस्तों, इन दोनों फिल्मों में एक चीज कॉमन थी, वो थी दोनों फिल्म के director James Cameron. James Cameron ने काफी कम फिल्में बनाई है, पर उनकी दो फिल्में दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली फिल्में बन चुकी है। सभी को लग रहा था इतना पैसा कमाने वाली फिल्में दोबारा कभी नहीं बन सकती, पर एवेंजर्स एंड गेम दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा बनाने वाली फिल्म का किताब अपने नाम कुछ दिनों तक कर लिया था और अवतार भी 2 नंबर पर जा चुकी थी। अवतार जैसे ही चाइना में रिलीज हुई, तभी वापस अवतार ने दुनिया की सबसे ज्यादा ग्रोसिंग फिल्म का किताब वापस पा लिया। उसके बाद मार्वल के सारे सुपर हीरो कई फिल्मों में आए, पर अवतार का रिकॉर्ड अब तक किसी ने नहीं तोड़ा। पर हाँ दोस्तों, एक ऐसी फिल्म है जो इस अवतार फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ सकती है और वो है Avatar 2 the way of water. Avatar 2 release हुई 2 दिसंबर को और पहली वीक में ही 441 मिलियन डॉलर्स बना लिए, जबकि पहले पार्ट में पहले वीक में सिर्फ 241 मिलियन डॉलर्स बनाए थे। अगर भारत में होने वाली कमाई को देखा जाए तो अवतार का पहला पार्ट काफी हिट हुआ था। अवतार पार्ट 1 ने 108 करोड़ रुपए कमाए थे, तो अवतार 2 ने सिर्फ पहले 3 दिन में ही 135 करोड़ से ज्यादा का अब तक बिजनेस कर चुकी है और कुछ दिनों में माना जा रहा है कि 200 करोड़ अगले कुछ दिनों में ही बन जाने वाले हैं। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में देखें तो पहले हफ्ते में ही 1000 से ज्यादा करोड़ का अनुमान लगाया जा रहा है। कहा जाता है कि Titanic फिल्म बनाते हुए ही जेम्स कैमरॉन ने अवतार फिल्म के बारे में सोच लिया था, पर उस वक्त तक फिल्म इंडस्ट्री में उतनी तकनीकें नहीं थी। पर 2009 में लॉर्ड ऑफ द रिंग्स के वीएफएक्स को देख उन्हें लगा कि अब सही वक्त है अवतार को शुरू करने का और उन्होंने अवतार फिल्म को बनाना शुरू किया। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अवतार का कोई भी सीन आउटडोर शूट नहीं हुआ था। अवतार के बाद ही हॉलीवुड से लेकर बॉलीवुड में थ्री डी ट्रेंड शुरू हो गया। इस फिल्म में इतने सुपर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है कि इस फिल्म का एक भी सीन आउटडोर शूट नहीं हुआ। पर इससे भी आगे जाकर डायरेक्टर ने Avatar 2 के काफी शॉट्स अंडर वाटर शूट किए हैं, तो आप सोच ही सकते हैं कि यहाँ भी जेम्स कैमरॉन ने कितनी मेहनत और कैसे कैसे तकनीक का इस्तेमाल किया होगा।
ये फिल्म इतनी सुपर इसलिए है कि हम जो नॉर्मल फिल्म्स देखते हैं, स्टैंडर्ड रूल से 24 फ्रेम पर सेकंड शूट किया जाता है। इस फिल्म में जेम्स कैमरॉन ने Avatar 2 के लिए 48 पर सेकंड पर फिल्म को शूट किया, जिससे अंडर वाटर सीन भी क्रिस्टल क्लियर लाजवाब दिख रहे हैं। यहाँ तक कि सारे एक्शन सीन भी 48 फ्रेम रेट पर शूट किए। नॉर्मल डायलॉग के सीन में 24 पर सेकंड भी शूट किया गया है। जेम्स कैमरॉन ने कोई भी किसी भी तरह की कोई कमी इस फिल्म में नहीं छोड़ी। इसके पहले भी हॉबिट और गेनिनी मैन नाम के फिल्म भी इस तरह के 48 पर सेकंड हाई फिल्म रेट का इस्तेमाल किया गया था, पर जेम्स कैमरॉन जो मैजिक उन्होंने अपने फिल्मों में दिखाया है, वैसा मैजिक आज तक किसी डायरेक्टर ने नहीं दिखाया। लोगों का मानना है कि Avatar 2 अवतार पार्ट 1 को पीछे छोड़ सकता है, क्योंकि जेम्स कैमरॉन का फिल्मों का रिकॉर्ड देखे तो जेम्स कैमरॉन ने काफी कम फिल्में बनाई, पर उनकी अब तक एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई है, बल्कि इनकी फिल्में दुनिया की सबसे ज्यादा पैसा बनाने वाले फिल्में बनी। दुनिया भर टॉप 5 हाई ग्रोसिंग फिल्म्स में जेम्स कैमरॉन की 2 फिल्में हैं। अवतार के पहले पार्ट को बताते हुए उन पर कहानी चुरा लेने का आरोप भी लगा, पर उन्होंने सबूतों सहित साबित कर दिया कि वो निर्दोष है। उतना स्टडी जो जेम्स कैमरॉन सर ने किया हुआ था, यहाँ तक कि 2012 में मरियाना ट्रेंच दुनिया के सबसे खोल समुद्र में जाकर आने वाले वे पहले इंसान थे। Avatar 2 मूवी को बनाने 13 साल लगे, तो आप सोच ही सकते हैं कितनी मेहनत इस फिल्म में लगी होगी। अवतार में एक बहुत बड़ा संदेश दिया गया है जो हमें सबको दिल पे लेना जरूरी है, हमारी इस सृष्टि को बचाना, इस पर्यावरण को बचाना। दोस्तों, अगर इस पर्यावरण को हम सुरक्षित नहीं रख पाए तो हम भी कभी सुरक्षित नहीं रह पाएंगे। तो आज से ही एक कदम इस पर्यावरण को बचाने की तरफ उठाइए। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक और शेयर करें। हम और ऐसी मनोरंजक फैक्ट्स आपके लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में।